आज की जो ये प्रेस कॉन्फरेंस डेरा सचा सोधा सिर्षद वारा आज यहां की गई है इसका जो विशे था जो में विशे आज यहां का था वो जो 2015 के अंदर जो पावन शिरी गुरू गरंद साब जी के पावन अंगो की बेद भी हुई जो की बहुती निंदनी है बहुत कॉन्फरेंस करने आए थे यहां और आपको मैं बताओं कि डेरा सच्चा सोधा और पुझे गुरू जी का बेद भी के मामले में किसी परकार का कोई हाथ नहीं है क्योंकि डेरा सच्चा सोधा सभी धर्वों का आदर सतकार करता था करता है और करता रहेगा और आपसी भाई सच्चा सोधा एक ऐसी संस्ता है जहां सभी धर्मों के लोग आते हैं और सभी धर्मों का आदर सतकार करना सिखाया जाता है देखिए ये केस 2015 से चल रहा है लेकिन जो राजनितिक शड्यंतर के तहट पिछली सरकार कॉंग्रेस सरकार ने जो पुझे गुरुजी का नाम इंवॉल्व किया वो जस्ट अभी ही चलान आये हैं तो जब तक हमारी इंवॉल्मेंट नहीं थी हमारा बोलना बनता नहीं था लेकिन ये एक जो ये बैद्वी की घटना है ये सारे समाज के लिए घोर निंदनी है इसके सारी समाज इसकी घोर निंदा करता है डेरा सच्चा सोदा भी और डेरा सच्चा सोदा की साथ संगत भी क्यों हाँ यह कानूनी परक्रिया है हमारे वकील साहीबां जो भी रहेंगे सारे हुआ को अडपट करते हुए जल्दी हमें मानने कोडों पर पूरा भरोसा है कि इसमें जल्दी देरा सच्चा सोधागर पुजे गुरुजी को न्याई मिलेगा अब जो नई सरकार आई है हमें पूरी आशा है क्योंकि पंजाब के लोगों को भी पूरी आशा है कि नई सरकार आई है कुछ नया अच्छा होगा